हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जानेंगे Date का अर्थ क्या होता है और सेंटेंस में उसे यूज कैसे करते हैं। So let's start the video. Date का अर्थ होता है दिनांक, तारीख, मिति, समय, तिथि। तो चलिए इसको सेंटेंस में और भी अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, I have a date to get ready for. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है मेरे पास तैयार होने के लिए एक तारीख है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। You have a date in mind you did like to share. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है आपके मन में कोई तारीख है जिसे आप साझा करना चाहेंगे। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। If I do I will call you for that dinner date when I get back. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है अगर मैं कहता हूँ तो वापस आने पर मैं आपको उस डिनर Date पर बुलाऊंगा। तो चलिए आखिरी एग्जाम्पल जान लेते हैं। We need to make a date for shoe shopping soon. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है हमें जल्द ही जूते की खरीदारी के लिए एक तारीख तय करने की ज़रूरत है। आई होप फ्रेंड्स आपको आज का ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ-साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching.